चारबा बात करिए प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी ड्राइगर्थी संभोधन करियांची सीथा त्याँ जएए किड्नी की बिमारी ऐसी अनेक गंबिर बिमारियों की सिसी में 36 गड़ के गरीब भाई भेहन को अपनी सारी जमीन और गरबार तक बेचने की नौबत आएगी और यही बैठे हुए कांग्रेस के तर्टोर तरीकों का नमूना है साथियों आश्मान भारत योजना में वैज्यानिक तरीके से लाभार्थियों का चैन होता है कोई किसी का नाम लिस्ट से हटा नहीं सकता फर्जी वाड़ा करके किसी का नाम जुड़ नहीं सकता और पैसे सीधे अस्पतार के अकाउंट में जाता है मरीज को एक भी रुपिया अस्पतार को देना नहीं पड़ता है गरीब को यही सीधी मदद बिचोलियों के सहारे काम करने वाली कांग्रेस कैसे बरदास कर सकती है ऐसी कोई भी योजना जिसमें दलाल नहों बिचोलिये नहों वो कांग्रेस को रास नहीं आती है साथियों जिनको पिडियों से मलाई खारने की लट लगी हो जो पंदरा वरसों से तरस रहे हो वो चौकीदार की ऐसी चाक चौबंद योजना को जारी कैसे रख सकते है वो तो ऐसी योजना लाएंगे जिसमें तुम भी खाओ मैं भी खाओ इसकी पूरी पूरी वबस्ता हो उनको उसी में रूची है भाई और बहनों गोटा ले गपलों की इस नीती और नीत का ही प्रणाब है कि यहां कि सरकार ने CBI की जांच में भी अडंगा लगाने का फैसला लिया एक बात मुझे बताईए अगर किसी ने कुछ किया नहीं है तो वो क्या किसी जांच से डरेगा क्या डरेगा क्या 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 कोई भी एजनसी बीना किसी कारण से पुछ्टास कर सकती है क्या अगर राज्यों में देश के इमामदार करदेताओं के पैसे से ब्रस्टाचार होता है तो CBI को कारणेवाई करने का अधिकार है या नहीं है साथ्यों आपको इसमें कोई कंफ्रिजन नहीं है लेकिन कॉंग्रेस को इसमें समस्या है समस्या इसलिए है क्योंकि वो अभी से ही अपने प्रस्टाचार को छेपाने में लग गई है आखिर बिल्ली से भी तो उसे यही समस्कार विरासत में मिलते हैं और अगले चुनाव के लिए उनको तो 36 गड़ को ATM बनाना है कॉंग्रेस पार्टी का अगर CBI यहां बैठेगी तो ATM बनेगा कैसे क्योंकि दिल्ली वालों को उनको बक्ते भरबर कर कुछ माल भेजना है इसी के बढ़ले में तो यहां वेबस्ताएं की जा रही है और इसलिए कॉंग्रेस के नामदार परिवार के करीब करीब हर सदस्य के विरूत आज देखिए अताज़तों में गंबीर मामले चल रहे है कुछ जमान पर छूट रहे है कुछ अगरिम जमान लेकर के जी रहे है क्या मामले चल रहे है टैप्स चोरी के जमीन और प्रपर्टी में गोटा लेके हालत ये है कि परिवार के जादातर सदस्य आज जमानत पर बार है या अगरिम जमानत लेकर के बैठ है कानून से बचने की इनकी कोशिसों के बीच चोकिदार रहलत है उनके हर राज को बहार निकालने में जुटा है बेश विज़े से इनके राज़दारों को इनके दलाल मामा और चाचाँगों को भारत लाया जा रहा है और जाच एजन्सियों के हवाले किया जा रहा है भाई और भेनों चोकिदार की ये सक्स कारवाई देखकर अब ये जरा बौकला गए है देश के अलग अलग हिस्तों से ऐसे लोगों की मिलावट करने की कोशिस हो रही है जो कभी उनी को कोशते हुए कॉंगरेस से बहार निकल गए थे इन लोगों में आपस में होड लगी है कि कौन मोदी को जादा से जादा गाली दे कर अपने नमबर बढ़ा ले यह जो महाम मिलावट है उस महाम मिलावट में एंट्री का एक ही क्राइटरिया है आप बताओ आप मोदी को कितनी गाली दे पाते हो अगर जादा दे पाते हो तो महाम मिलावट में एंट्री है देश के भविश के लिए इनके पास को योजना नहीं इसलिए इन मिलावटी लोगों ने मोधी को ही मुद्धा बना रखा है सुबे साम मोधी मोधी करते रहते यह नहीं करते हैं यही करते हैं नहीं करते हैं भाई और भनो आपको इन मिलावटी लोगों से सतक ढहने की आवशक्ता है ब्रस्टाचार के आरोपों से गिरे हुए इन लोगों की कोई विचार धना नहीं है इनका असली राजनिती यही है कि खुद ब्रस्टाचार करो और ब्रस्टाचार करने वालों का सात दो समरक्षन दो लेकिन साथियों ये कितनी भी महा मिलावट कर ले चोकीदार चूप बैठने वाला नहीं है मैं उनमें से नहीं हूँ जो अपनी किताब खुनने से डर से देश के सक्ति सारी सुल्टानों पर हाथ डालने से बढ़ते से आपने सुनाओगा कली लोग सबा में मैंने कहा है न मैं किसी ब्रस्ट का एहसान लूँगा और नहीं किसी ब्रस्ट पर एहसान करूँगा सास्यों ठगी और दोखागड़ी कॉंग्रेस की रग रग में बसी है 36 गड़ के किसानों से कर्ज माफी का वाइदा किया गया था कितने लोगों का कर्ज माफ हुआ हुआ क्या जड़ा बताईये ने हुआ क्या और दस दिन में करने के लिए कहां तक नहीं कहा था भोड बटोर लिए खेल खतम कैसे लोगों को माफ करोगे क्या और मुझे बताया गया है कि सिर्फ उन किसानों का थोड़ा बहुत कर्जी माफ किया गया है जिनोंने ग्रामिर बेंकों या सहकारी बेंकों से रोन लिया था उनका क्या हुआ जिनोंने राश्चिये बेंकों से लोन लिया था क्या वो किसान नहीं है क्या उनके सर पर कर्ज नहीं है क्या उसको करद माफी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए और चुनाओ के पहले ये बताया को नहीं आपने यही काम दोखागडी उनको पता है कि एक मार भोट पुटर लो कुर्सी छीन लो और फिर जनता जनता के ठिकाने पर और नेता दर्बारों में जाकर के जिह जूरी करने लिग जाते है सबसे बड़ी बात उन गरीबों किसानों का क्या हुआ जिनों ने किसी सहुकार से करद लिया या किसी रिस्तिदार से करद लिया है उनका कौन करेगा साथ योग करद माफी के नाम पर बिचौलियों का पेट भरने का काम करने वाली कॉंग्रेस के यही तौर तरीके है यह दस वर्थ बाद हर दस वर्थ के बाद चुनाव सामने दिखता है तो किसानों के कर्ज माफी का पटारा खोल करके आ जाते हैं पहले दोजार नौ का चुनाव जितने के लिए कर्ज माफी का खेल लेके आये थे अब दोजार उन्नीस में लेकर के आये हैं लेकिन इनकी कर्ज माफी का सत यही है कि बिचोनियों का भला होता है और किसान फिर से कर्ज के बोच्टले दब जाता है साथ कि अगर बहुत इमानदारी से कर्ज माफी की जाए तो भी देश में आपके गाउं में भी सो में से बीस पतीश या तीश किसानों को ही इसका लाब मिल पाता है अभी ये जो कर रहे हैं उसमें तो इससे भी कम मिलने वाला है बाकी के किसान क्या खेती नहीं करते क्योंकि वो और ज्यादा गरीब है इसलिए उन्हें छोड़ दिया जाना चाहिए जी नहीं ये भेदवाव का रास्ता मोदी को मंजूर नहीं है इसलिए ही बाजपा सरकार इस बजेट में पी-एम किसान सम्मान निदी योजना लेकर क्या आई है इसके तहर किसान को साल में छे हजार रुपिये सीधे उसके बैंक खाते में ट्रांस्पर किये जाएंगे कोई बिचोलिया नहीं कोई दलाली नहीं कुछ नहीं इससे 37 गड़ समेट देज बर के करीब 12 करोड ऐसे किसान परिवारों को लाब होगा जिनके पास पाँट एकर या उससे कम जमीन है इसका मतलब 37 गड़ के गावों में सो में से करीब करीब 90 से भी जादा किसानों को मोदी की इस योजना का लाब मिलेगा सो में से नब्बे साथियो पियाम किसान सम्मान निदी योजना कर्ज माफी की तरह सिर्फ दथ साल में एक बार आती नहीं है लेकिन मोदी ने जो योजना लाई है वो हर साल किसानों का फाइदा करेगी कॉंग्रेस की कर्ज माफी योजना से दथ साल में एक बार पच्चास हजार करोड रुपिया ये इने इने किसानों के पाद जाते थे मोदी की जी योजना है वो किसान सम्मान योजना के तहर अभी का अगर मैं हिसाब लगाऊं तो अगले दस साल में साड़े साथ लाख करोड रुपिया कहां पचास जार और कहां साड़े साथ लाख करोड रुपिया किसानों के खाते में बैंक में जमा होने वाले हैं आप मुझे पताएए इससे किसानों का लाप होगा अग नहीं होगा कर्द करने की मजबूरी से बहार आएगा अग नहीं आएगा फसल पक्ते समा उसको जो ज़रूरी चीजे हैं वो ले पाएगा अग नहीं ले पाएगा सोचिए ये देश की ग्रामिर अर्थ में वस्ता की कितनी बड़ी मदद होने जा रही है साथियों कभी देश के किसानों के लिए एक और अहम फैसला हुआ है जिसकी जानकारी में आपको देना चाहता हूँ आज अकभारों मैं कहीं कौने में छोटी मुड़ी खबर है लेकिन है बहुत बड़ी बात है जो आपको पता होना चाहिए भाई और बेनों अब तक देश के छोटे किसानों को बेंकों से बिना गरंटी एक लाथ उर्पिय तक का क्रिसी कर्ज मिलता था अब जो ताज़ा फचला हुआ है उसके बात देश के छोटे किसान एक लाग साथ हजार रुपिय तक का कर्ज बिना किसी गरंटी को ले पाएंगे अब उन्हें बिना बेंक गरंटी जादा कर्ज मिला करेगा हमारी सरकार के प्रयास से सभी बेंकों ने मिलकर ये निर्ने लिया है कि किसान क्रेडिट कार के तहर जो भी चार्जेज बेंक लेते थे वो अब नहीं लिये जाएंगे बेंकों को प्राप्त होने वाले चार्जेज जैसे प्रोसेसिंग भी दस्तावेट का चार्ज खाते से जुड़ा चार्ज इंस्पेक्शन का चार्ज ये सभी शुल का समाप्त कर दिये जा चुके हैं मैं इंडियन बेंकर्स एसोशेशन को इस किसान हिते सी निर्णे के लिए बढ़ाई देता हूँ भाई और भेनों हमारी सरकार किसानों की छोटी छोटी आवस्ट्रक्ताओं को पूरा करने के लिए प्रसिबत है किसानों को कम ब्याजदर पर रण मिल सके उसके लिए ब्याजदर में छुट के लिए जो रासी उपलब्द कराई जाती थी